हेलो फ्रेंड्स आप सबका स्वागत है टेकी प्रो यूटूब चैनल में तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं TWS के I-11 5.0 वायरलेस एरपोर्ट के बारे में तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स ये जो एरपोर्ट है ये एपल के एरपोर्ट के बिल्कुल कॉपी है इन्होंने बहुत जबर्दस कॉपी बना दी जैसा कि आप देख सकते कि इसकी भी आप मार्केट में कॉपी आने लगी है तो इसका ये बॉक्स है जिसमे लिखा है अपक्रेटेट वर्जिन ये सेंसर सपोर्टेट है और जो इसके बॉक्से साइड में है इसका नंबर दिखा हुए मॉडल नंबर और कंपनी का और ये जो पीछे लिखा है इस बॉक्स में इसका फूटो दिया हुए कि इस तरह दिखता है और नीचे सब इसकी स्पैसिफिकेशन है और दिखा हुए कि किस किस चीजों के साथ कॉम्पेडेबल है ओके फ्रेंड्स तो चलिए हम अभी से रख देते हैं और फटा फट इसकी अन्बॉक्सिंग करके देख लेते हैं तो हम इसके अफॉक्सिंग कर लेते हैं सबसे परें बॉक्स को उपन करते हैं रहे हैं जो यह साइड में रखते थे इसे इसमें से अपना एरपोर्ट निकालते हैं कि कि ऋफेरण से काम करते हैं पहले गले प्रट्रश नहीं करते हैं फवह देख लेटेज़ने कि इसके तरह क्या क्या चीजे़ आती हैं यहुग निकालक्या साइट में रख दो इसके बॉक्स में आता है एक चार्जर-जयर प्थ है चो बिल्कुल आईफ्वून वाला है और आता है एक user manual जो एक तरफ English में है और एक तरफ Chinese में है जिसकी जरूरत हमें नहीं पढ़ती है बिल्कुल भी इस पर कुछ लिखावाए है किसी को जरूरत हो तो पढ़ लेता है नहीं तो नहीं पढ़ती है इसकी जरूरत तो हम काम करते हैं इसे भी side में रख देता है अभी साधिसे हैं ओके फ्रेंज तो ऑब इस चार्जर है यह देख लेता है पहले तो देखेंगे चार्जर है यह पूरा पूरा एपल को कॉपी है और इसकी लेंद भी देखिए इसका चार्जर पूरा एपल एपल का जैसा है वैसे ही चार्जर है कि ओके इसकी एस्बी पिन और इसकी जो लेंद है वह होगी तकरीबन एक फूट या असपाज बहुत जादा नंबा नहीं है मगर चार्जिंग काफी तेजी से बढ़ता ही है तो जोले अभी बढ़ते हैं अपने में अब्जेक्ट की तरह एरपोट पे इसे हम निकालते हैं कुछ इस तरह की इसकी डब्बी है जो बहुत ही स्लीक है और बहुत ही ज्यादा अच्छी है तो देखे इसकी डब्बी है इसमें निचे चार्जिंग पॉइंट दिया हुए है जो इससे चार्जिंग होगा और पीछे जो है यह है उपर मैटलिक लॉक सिस्टम के साथ आता है तो मैटलिक लॉक है और जो इसके नीचे है यह इसका पावर बटन है इसे प्रेस करेंगे तो power on हो जाएंगी यह blue light show कर रही है कि power on है और अगर हम इसको घुमा देते हैं आगे की तरफ से देखेंगे तो यह जो light चल रही है red इसका मतलब कि इसमें charging अभी है ओके तो चलिए अब इसे मैं आपको open करके भी दिखा देता हूं तो देखें यह इसका इसमें यह खाचे में fit हो जाते हैं इसकी position पर और light जल रही है चलिए एक भार निकाल के देख लेते हैं देखें फ्रेंट्स यह बहुत ही जबर्दस्त एपल के आइपोर्ट की copy है और अगर किसी ने यूज नहीं किया हूंगा एपल का एपोर्ट तो कोई बता नहीं सकता करीब से भी देखें कि यह कॉपी है और इस sensor के साथ आते यह जो पीछे है जिसका charging point है जो डबी में भी है इसका point जो connect हो के charge होता है जिससे वह ओके फ्रेंट्स तब दूसरा भी देख लेते हैं देखें यह बिल्कुल शांदार बने में है white elegant color में है ओके इसमें भी वही चीज़े है अब दीखें इसको जो में on off करना हो था हम क्या करते हैं अब तीन सेकंद तक प्रेस करेंगे इसको हटा लेंगे तो यह on हो जाते हैं और फिर से तीन सेकंद पर प्रेस करेंगे और दूसरे एड़फून में भी करके दिखा दूँ तो पुछ इससे काफी अच्छे से पता चल जाएंगा तो यह वह है दूसरा एरपॉर्ड हमारा यह जो दीखें कि कितना अच्छा दिख रहा है तो हम इसे प्लेस करेंगे तीन सेकंड रैड लाइट ब्लिंक हो के बंद हो गया और हम जब फिर से इस पर ही प्लेस करेंगे तो दीखें फ्रेंज यह ओन हो गया यह एरपॉर्ड ओके तो रखते है और इसे मुबायल से कनेक्ट करके देखते हैं कि कैसा होता है कनेक्ट मोबाईल में ओके अब या ओके देखें ब्लूतूथ ऑन कि हम मुबायल में सर्च क्या अए हां अजिकि प्रेंड्स काफी जल्दी इसने शो भी भी कर दिया हमें यहां पर इसका नंबर लिखा वा रहा है I-11 हम इसमें प्रेस करेंगे तो यह connect हो चुका है इसमें सब बता रहे हैं call recording के लिए करना और किस किस चीज़ के लिए करना है तो यह हर चीज़ के लिए connect हो गया है तो इस तरह इसे use करते हैं एरपोर्ट्स को चलिए अब हम इसे रख देते हैं वापिस तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए शेर कीजिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सबसे इंपॉर्डन अपना ख्याल रखिए बाए